Hello everyone, this is Dr.Jeevesh yadav. तो बहुत सारे बच्चों को ये मैसेज आ रहा था कि सर जो अभी notification आया है वो साइट में तो दिखा नहीं रहा है, तो वो क्या है, फेक है कि ऑफिशियल है, एटलीस्ट आप बता दो, क्योंकि बहुत सारे जगह में इसको जो है पोस्ट किया जा रहा है कि ऑफिशियल है करके। तो उसी के रिकॉर्डिंग में पूरे कुछ फैक्ट्स आपको प्रेजेंट करूँगा ना, ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा कि वो जो notification है वो फेक है कि रियल है। ओके, और सबसे पहले तो मैं ऑफिशियल साइट के बारे में बता दूंगा, double A triple C dot G O V dot in, ठीक है। इसी के ऊपर ही आपकी काउंसलिंग की अपडेट आएगी। अब आपको क्या है, पीजी काउंसलिंग का, का देखना है तो पीजी काउंसलिंग का यहाँ पे आप सीधा क्लिक करोगे। ओके, तो यहाँ पे आपको पीजी काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, इन्फॉर्मेशन वगैरह है, वो आपको देखने को मिल जाएंगे। देखो लास्ट टाइम आपका करंट इवेंट में ओपन एंड क्लोज जो रैंक था वो आपको दिखाई देगा, और यहाँ पे आपका रिफंड मनी वगैरह, ठीक है, और जो काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो अपडेट होने वाला है, अभी आया नहीं है। ओके, तो यहाँ पे ऑफिशियल साइड में तो आपको ऐसा कोई भी notification देखने को नहीं मिल रहा है। फिर बैक करते हैं, मैं कुछ और चीज़ दिखा रहा हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है, बिना स्किप करे देखना जो चीज़ों को मैं बताने वाला हूँ। बैक करता हूँ, यहाँ पे आपका है यूजी काउंसलिंग का, जो आपका यूजी काउंसलिंग क्यों बता रहा हूँ वो भी समझ लेना एक बार, दो मिनट के लिए बस। ओके, यहाँ पे अपन इसके ऊपर अपन डालते हैं। अब यहाँ पे इसका notification जो है वो अब मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, क्या शेड्यूल है उसका notification. ओके, ये मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया। अब आपको मैं यहाँ पे और जो अभी notification जो जारी हुआ है वहाँ पे एक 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 चीज़ को मिला के दिखाऊंगा कि क्या किया गया है, जो मेरे को लगता है, ठीक है, अभी तक जो notification आया उसमें। तो रुको मिला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे सितंबर है, सितंबर है, सितंबर है, सितंबर है, सितंबर है। ये आपको यूजी काउंसलिंग का जो शेड्यूल है उसमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। सिमिलर चीज़ें आपको कहाँ पे दिखाई देगी, जो पीजी का भी आप सर्कुलेट हो रहा है वहाँ पे भी आप देख सकते हो, सितंबर, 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 सितंबर। ओके, तो ये पीजी काउंसलिंग का जो शेड्यूल इधर उधर जा रहा है उसका है। फिर उसके बाद में उन्होंने क्या किया, सेकेंड राउंड का थोड़ा सा एडिट कर दिया है। सेकेंड राउंड को अगर आप ध्यान दो तो देखो थर्ड राउंड में जो चीज़ें बोली गई हैं, जैसे सेकेंड राउंड में देखो क्या सितंबर सितंबर है, फर्स्ट राउंड में भी सितंबर सितंबर है, सेकेंड राउंड में भी सितंबर सितंबर है। थर्ड राउंड में क्या है, अक्टूबर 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 करके है, तो अक्टूबर को जो है सेकेंड राउंड में उन्होंने शिफ्ट किया। यहाँ पे आप देखो अक्टूबर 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 अक्टूबर, और यहाँ पे जो इधर उधर सर्कुलेट हो रहा है उसमें आप देखो अक्टूबर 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 अक्टूबर। फिर नाउ नेक्स्ट अपन देख लेते हैं जो थर्ड राउंड है। तो थर्ड राउंड को यहाँ पे आप देखो, थर्ड राउंड को कैसे उन्होंने दिखाया है, यहाँ पे आप ध्यान दे ध्यान दोगे तो आपको समझ में आ जाएगा।
यहाँ पे देखो अक्टूबर अक्टूबर, नवंबर नवंबर नवंबर, सिमिलर चीज़ें यहाँ पे देखो थर्ड राउंड में, अक्टूबर अक्टूबर, नवंबर नवंबर नवंबर। बस डेट को मैं नहीं बोल रहा हूँ, डेट को क्योंकि चेंज किया गया, ऐसा मेरे को थोड़ा सा लग रहा है कि छेड़खानी किया गया है। इसके बाद में लास्ट में भी आप देखो, इसका भी जो लास्ट है गवर्नमेंट एंड जो आपका जो फाइनल लिस्ट जारी किया जाएगा पब्लिशिंग ऑफ रिजल्ट, वो आप देखो यहाँ पे नवंबर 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 नवंबर, सिमिलर चीज़ें जो आयुष काउंसलिंग हो रही है उसमें भी सिमिलर है। देखो नवंबर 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 नवंबर, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि दोनों का एक साथ काउंसलिंग कराएं। ओके, यहाँ पे थोड़ा बहुत मेरे को ऐसा लगा ये जो सर्कुलेट हो रहा है वो ऑफिशियल साइड में तो अभी तक अपलोड नहीं हुआ है, अगर इनकेस अपलोड हो गया तो अपन इसे ओरिजिनल मानेंगे, बट जिस हिसाब से ये जो है बनाया गया है वो पूरा ऐसा लग रहा है कि सेम जो यूजी काउंसलिंग है उसको कॉपी पेस्ट करके बस डेट्स को चेंज किया गया है, अगर आप ध्यान दोगे तो। क्योंकि इसमें जो जो चीज़ें हैं, जो आपका ये पीजी काउंसलिंग का जो सर्कुलेट हो रहा है उसमें जो जो चीज़ें हैं वो आपका सिमिलर आपके यूजी काउंसलिंग में ही दिया गया है। जो डेट्स दिए गए हैं बस डेट्स को इन्होंने चेंज किया, बाकी मंथ को उन्होंने स्टिल वही रखा है। तो आप ये चीज़ों को थोड़ा सा देख सकते हो। बाकी मैं यही बोलूँगा जब तक ऑफिशियल साइट के ऊपर ना आ जाए, और ऑफिशियल साइट में वही है कि काउंसलिंग से लगभग वन वीक पहले ही अपलोड होता है। अगर इन केस ये जो सर्कुलेट हो रहे हैं वो अपलोड हो जाए तो अच्छी बात है, बट जिस हिसाब से यहाँ पे बोला गया है, क्योंकि आपको सबको पता है स्टूडेंट्स लोगों को कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर जो है वो आपका इंटर्नशिप कंप्लीटेशन का डेट रखा गया है। तो यहाँ पे आपका रिपोर्टिंग जो है वो कैसे करके ट्वेंटी फोर को वो लोग कराएंगे, ये भी थोड़ा सोचने वाली बात है। कैसे करके वो जो है ट्वेंटी फोर सितंबर को कराएंगे, क्योंकि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को उन्होंने खुद दिए हैं। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को जब इंटर्नशिप कंप्लीट हो रहा है तो ट्वेंटी फोर को कै ट्वेंटी फोर सितंबर को कैसे करके वो रिपोर्टिंग करेगा, कैसे करके वो एडमिशन लेगा कोई भी स्टूडेंट अगर उसको सीट अलॉट हो गया तो फर्स्ट राउंड में। तो ये भी थोड़ा सोचने वाली बात है। तो ये जो है, जो जिस हिसाब से आप अगर ध्यान दोगे, अगर थोड़ा लॉजिकली सोचोगे तो मेरे हिसाब से ये जो है मेरे को थोड़ा फेक टाइप लगता है। अगर ऑफिशियल साइड में आ गया तो उसके ऊपर भी जो बच्चे हैं वो बिल्कुल दाव पत्ती करेंगे, क्योंकि जब आप इंटर्नशिप कंप्लीटेशन थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रख रहे हो तो आप रिपोर्टिंग ट्वेंटी फोर सितंबर को कैसे बोल सकते हो, क्योंकि ट्वेंटी थर्टी फर्स्ट को तो एडमिशन हो जाएगा, उस टाइम आपको आपका इंटर्नशिप कंप्लीटेशन जो सर्टिफिकेट है वो देना पड़ेगा, जो भी आपके इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन लोगे तो तभी वो वैलिड रहेगा।
तो ये जो काउंसलिंग जो शेड्यूल है, मुझे जो है, मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बता रहा हूँ, जो फेक मुझे लग रहे हैं। बाकी ऐसा है कि अगर ऑफिशियल साइड में आ जाए तो उस कंडीशन में बहुत सारे बच्चों को अगर ये शेड्यूल आता है तो उस कंडीशन में थोड़ा दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि रिपोर्टिंग जो टाइमिंग है, जो आप इंस्टीट्यूट में जा कर के जो अलॉटेड लेटर दोगे, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करोगे, तो उसके लिए आपको ट्वेंटी फोर सितंबर अगर ऐसा हुआ तो बच्चों को दिक्कत हो सकता है। ओके, तो मैंने कुछ फैक्ट्स रखे हैं, तो उस बिहाफ पे आई होप आप लोगों को थोड़ा समझ में आ गया होगा। बाकी जब तक ऑफिशियल साइट, मैंने आपको ऑफिशियल साइट खोलने को बता दिए है, कैसे करके उसके ऊपर notification चेक कर सकते हो वो भी बता दिए हैं। और वेट करो, मे भी मेरे को ऐसा लगता है कि अराउंड अक्टूबर के एंडिंग में या अक्टूबर तक ही आप लोगों को पता चल जाएगा। और जब तक ऑफिशियल साइड में ना आ जाए तब तक आप चीज़ों को जो है सही नहीं बोल सकते कि ऑफिशियल है करके। और ऐसे notification इधर उधर सर्कुलेट होते रहते हैं। ओके, तो मैंने अपने हिसाब से जो मुझे लगा जो चीज़ें वो मैंने आप लोगों को बता दिया। बाकी और मैं स्टेट वाइज जो जो चीज़ें हैं, सीट्स वगैरह हैं, उनकी डिटेलिंग और ऑफिशियल साइट जिसके ऊपर काउंसलिंग होती है स्टेट की, उसके भी वीडियोज़ मैं प्रॉपर ला रहा हूँ। तो स्टेट काउंसलिंग का भी ध्यान रखना, जैसे ही आपका डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग समाप्त तो होती है, फिर स्टेट काउंसलिंग जो है स्टार्ट हो जाती है। तो स्टेट में भी बहुत सारे बच्चों को उनको पता रहता है, कई लोग को पता भी नहीं रहता है, कई लोगों को पता रहता है। तो आपको एक थोड़ा आइडिया मिल जाएगा कि आपको कौन से काउंसलिंग में ज़्यादा चांसेस हैं गवर्नमेंट सीट मिलने का। जब आपको आपके स्टेट का पता रहता है कि हाँ इतने सीट्स हैं, इतने गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, तब आपको समझ में आ जाता है कि हाँ मुझे गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज कौन से काउंसलिंग में ज़्यादा मिलने के चांसेस हैं। तो उस हिसाब से आप अटेंड कर सकते हो। दोनों को तो वैसे अटेंड करना ही है, बट कई बार ऐसा होता है ना कि कई बच्चे ये समझते हैं कि हाँ मेरे को मेरे स्टेट में ये वाला कॉलेज है, यहाँ की रैंकिंग मेरे को मिल जाएगी, या फिर पसंदीदा कॉलेज उनको मिल जाती है कई बार। तो वो दोनों काउंसलिंग आपको पता रहे तभी आपको थोड़ा बेनिफिट है, मतलब मनपसंद जो सब्जेक्ट है उसमें आपको सब जो है पीजी सीट मिले, इसलिए आपको दोनों जो काउंसलिंग है उसके बारे में जानकारी होना ज़रूरी है। बाकी आज के लिए इतना ही, thank you.